जय हिंद सभी शेर शेरनियों को। लाडलो आपकी भी वही समस्या है जो मेरे थी, क्योंकि अब आपके पास में ज्यादा समय नहीं बचा है, लगभग आपके पास में 20 से 25 दिन का समय बचा है ssc gd की तैयारी करने के लिए। और बहुत सारे बच्चे हर रोज कमेंट करते हैं कि सर कैसे तैयारी करें अंतिम दिनों में। लाडलो जब मैं आपकी जगह था 2017 वाली वैकेंसी में, 2015 वाली वैकेंसी में, जब मैंने एग्जाम फाइट किया था, वही तरीका मैं अब आपको बताता हूं, क्योंकि आपके पास में अब लाडलो बटे हैं 20 दिन, मान के चलिए आपके पास में 25 दिन भी है, लेकिन मैं आपको बोल रहा हूं आपको मान के चलना है कि आपके पास में 20 दिन बचे हैं। 20 दिन का आपका प्लान कैसे होना चाहिए वो मैं बता रहा हूं। लास्ट 20 डेज स्टडी प्लान क्या है आपका, और यही होना चाहिए अगर आप चाहते हो कि आपकी भी मेरी तरह नौकरी लगे तो। लाडलो देखिए कैसे लगेगी नौकरी, उसके लिए बताता हूं रामबाण। आपकी पहले तैयारी कैसे रही है उसको अब बाद में डाल दीजिए। सबसे पहले आपको इसमें से 10 दिन में डिवाइड करना है कि 10 दिन में आपको सब्जेक्ट वाइज, सब्जेक्ट वाइज मतलब कि पहले 2 दिन जैसे हिंदी ले लीजिए कि पूरी हिंदी को कवर करिए 2 दिन के अंदर अंदर रिवीजन के रूप में। कोर्स आप सबने कर लिया होगा, किसी का बाकी रहा तो 1 से 2 दिन के अंदर या 3 दिन 4 दिन में जितना बाकी रहा उसको कवर करिए। उसके बाद में आपको ये करना है कि जैसे 10 दिन में से 2 दिन आप लगा लीजिए कि हिंदी में आपको 2 दिन के अंदर अंदर पूरा का पूरा रिवीजन करना है, ठीक है। उसके बाद में लगभग आपको जीके के लिए, जीके और जीएस के लिए लाडलो 3 दिन का समय देना है रिवीजन के लिए। अब सब्जेक्ट वाइज यानी दिन के पूरे दिन एक ही सब्जेक्ट को पढ़ना है। अब अब वो 2-2 घंटे 3-3 घंटे वाला काम नहीं करना। अब सब्जेक्ट को खत्म करना है कि मैं 2 दिन में पूरी हिंदी को एक बार रिवीजन कर देता हूं, 3 दिन के अंदर पूरी जीके के पूरा एक बार बहुत ही अच्छे से रिवीजन कर देता हूं। उसके बाद में आपको देना लाडलो जैसे मैथ या रीजनिंग में से जो भी आप देना चाहिए उसके 3 दिन, ठीक है। और जो अंतिम के 2 दिन है वो आप दीजिए रीजनिंग के लिए। और आप आराम से इस दिन में यानी पहले 10 दिन में आपको सब्जेक्ट वाइज ये काम कर लेना है, ठीक है। शुरुआत में जैसे 2 दिन में हिंदी करिए, फिर जीके जीएस करिए 3 दिन में अगले में, यानी इस दिन केवल जीके और जीएस ही पढ़ना, आप दिन वाइज पढ़िए ना कि घंटों वाइज, क्योंकि अब आपके पास में अंतिम समय बचा है और आपको पूरा चीजें कवर करनी है रिवीजन के रूप में। तो 20 में से पहले 10 दिन इस प्रकार से लगाइए। फिर इसके बाद में आप एक टेस्ट दीजिए लाडलो, जैसे मॉक टेस्ट हो गया, आप हमारी APPLICATION से भी दे सकते हैं, COMMANDO ACADEMY APPLICATION पर भी ssc gd के शानदार टेस्ट बनाए हुए लाडलो, वो आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए और पूरी की पूरी टेस्ट सीरीज में लगभग 20 टेस्ट है, ये आप देख सकते हैं, ठीक है। तो वहां पर जाके एक बार टेस्ट लगाइए, आपके कितने नंबर आते हैं वहां पर आपको ये भी बताएगा कि आपके कौन से पार्ट में नंबर कम आए हैं। तो जिस पार्ट में नंबर कम आए हैं वो आपके 20 में से 10 दिन बचे हुए हैं, यानी 1 तारीख से फिर आपको जिस सब्जेक्ट जो आपका कमजोर है उसको थोड़ा सा समय ज्यादा देना है, ठीक है। अगले 2 से 3 दिन फिर उसी पे मेहनत करनी है लाडलो, ठीक है। यानी 3 दिन 4 दिन जो 2 सब्जेक्ट या एक सब्जेक्ट आपको कमजोर है, 2 से 4 दिन 5 दिन उसी पे मेहनत करिए। और अंतिम जो 5 दिन है इसमें आपको याद रखना जो मैं बातें बता रहा हूं लाडलो, बहुत सारे बच्चे गलती कर देते हैं, आपको कतई नहीं करनी है। अंतिम समय में बच्चे क्या कर देते हैं पता है, जो उनका कमजोर सब्जेक्ट है उसी को पूरा फोकस करते हैं।
देखो जो कमजोर सब्जेक्ट है ना वो आप पांच दिन पहले तक कर लीजिए, जो भी कवर होता है। अब आपका कोई सब्जेक्ट कमजोर तो पांच दिन में तो आपका तैयार होगा ही नहीं। अब अंतिम पांच दिन में क्या करें, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट की करंट जीके जितनी भी हो सके उतनी पूरी याद कर लीजिए। करंट जीके का एक भी क्वेश्चन गलत नहीं जाना चाहिए, क्योंकि एक से लेकर तीन क्वेश्चन आपके सिर्फ करंट जीके के रहते हैं ssc gd. ये अंतिम पांच दिनों का काम बता रहा हूं आपको, ये करना ही करना है। करंट जीके अंतिम में आपको पढ़नी पढ़नी है, क्योंकि वो फिक्स है कि उसमें से तीन क्वेश्चन आएंगे आएंगे हर एक एग्जाम में, ठीक है। उसके बाद में जीके के जो मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है उनको इस समय पढ़ना है, ठीक है। हिंदी में इस समय लास्ट अंतिम समय पांच दिन बता रहा हूं आपको, हिंदी में एक बार इस समय अंतिम में फिर पर्यायवाची, विलोम शब्द, वाक्यांश के लिए एक शब्द, समानार्थी शब्द, ये 101% पढ़ने हैं, क्योंकि अगर आप दो दिन पहले ये पढ़ोगे तो आपके जहन में रहेगा, पेपर में आप 100% कर दोगे। ये इसी प्रकार करना है। आप अंतिम समय में मैथ लेके बैठोगे, मैथ जो आती है, मैथ जो सीखी जाती है उसके लिए समय लगता है, अंतिम दो दिन में वो तैयार नहीं होती है। लेकिन हाँ, ये चीजें अंतिम दो से तीन दिन चार दिन में तैयार होती है, तो इनको तैयार करना है, ठीक है। बाकी आपको वर्ग और घन, ये जो याद करने वाली चीज है मैथ में, ये आपको याद होनी चाहिए। जितने भी फॉर्मूले आपको भूल रखे जैसे क्षेत्रफल के, तो उनका एक बार फिर से रिवीजन करना है। ऐसा तो नहीं कि मेरे दिमाग से कुछ निकल रहा है, पूरा फोकस करके उनको याद करने हैं कि मुझे सारे फॉर्मूले याद है कि नहीं। नहीं तो आप क्या करना, एक बार इधर ऐसे लिखना अपनी नोटबुक में मैथ, और फिर क्या करना, जो जो टॉपिक ssc gd में जैसे प्रतिशत, तो प्रतिशत से संबंधित जो भी आपको याद है उसको नोटबुक में लिखिए। ऐसे ऐसे लिखते जाइए हर एक टॉपिक के मुख्य मुख्य जो चीजें आपको याद है लिखिए कि इसका प्रतिशत निकालने का क्या फॉर्मूला है, कैसे निकलता है, ये चीजें, औसत निकालने का क्या फॉर्मूला, कैसे निकलता है, समय दूरी का कैसे फॉर्मूला है, ऐसे ऐसे आगे तक चलते जाइए। क्षेत्रफल के जो फॉर्मूले वो याद करिए, ठीक है। लेकिन कहने का मतलब यह है कि करंट जीके आपको इंपॉर्टेंट रखना है इस समय। दूसरा जीके जीएस, क्योंकि जीके आप अंतिम समय में जितनी ज्यादा पढ़ोगे उतनी ज्यादा याद रहेगी। अगर आपने एक बार आंख से भी निकली बाहर तो भी आप पेपर में हिट करके आओगे। मैथ में ऐसा नहीं होगा, काफी बच्चे इस समय मैथ में लगा देते हैं। अंतिम पांच दिन आपको सिर्फ इन्हीं पार्ट को देना है और हिंदी इनको देना है, ताकि आप नंबर बना सको, स्कोर कर सको, ये साठ क्वेश्चन को आप टारगेट कर सको। मैथ जो है आपकी, गणित जो है वो लाड लो, आपने तीन महीने, चार महीने, पांच महीने या पिछले एक साल में कितनी पढ़ी है उसी हिसाब से आएगी। अंतिम समय में सिर्फ उसके कुछ फॉर्मूले आपको याद करने हैं, रिवीजन करने हैं, बाकी लेके नहीं बैठना है पेन कॉपी। बाकी याद करने हैं पर्यायवाची, विलोम शब्द, वाक्यांश के लिए एक शब्द जो आता है ना, जैसे जिसकी पत्नी मर गई हो उसको क्या बोलेंगे, विधुर, वो वाली बात कर रहा हूं। समानार्थी शब्द, अनेकार्थ या शब्द शुद्धि देख लेना।
ठीक है, ये जरूर करना है। ठीक है, जितनी मैक्सिमम पढ़ोगे अंतिम दिन में उतनी ज्यादा याद रहेगी, क्योंकि दो से तीन दिन तो हमको हर चीज याद रहती है, तो उतना एग्जाम के निकट इन चीजों को फोकस करना है लाडलो। ये स्टडी प्लान अब आपको अपना लेना है। अगर आप चाहते हो आप भी मेरी तरह नौकरी लगना चाहते हो ssc gd में, तो लाडलो जय हिंद, जय भारत।